दिवाली पे दिए तो सब लोग जलाते हैं, बट कुछ ऐसे लोग हैं जो अभी रिसेंटली हमारे देश का पूरा नाम ही इतना रोशन करके आए हैं कि
जब हम लोगों ने गोल्ड अपने हाथ पे लिया था वो क्या एक्सपीरियंस था, क्योंकि आप उस टीम के मेंबर थे।
आप जाते हो गूज बम्प आते हैं, ऑडियंस को देखते हो, इतने सारे एथलीट्स को देखते हो, अलग अलग कंट्रीज़ को देखते हो।
राकेश जी का आपने नाम लिया है और जिस हिसाब से वो खेले,
बारिश के अंदर जो उन्होंने परफॉर्म किया है,
वो आपने जो दिखाया वो पिक्चर, जब हरविंदर जी ने गोल्ड जीता,
चार बैक टू बैक एक ही दिन में मैच जीतना वेरी शॉर्ट स्पैन में, और gold medal india के लिए जीतना बहुत बड़ी बात है। जो गूज बम्प आए थे, जो ऑडियंस ने india को प्यार दिया वहाँ पे, जो हुटिंग हुई है india के लिए।
sheetal devi, उनको वर्ल्ड में लोग जानते हैं।
शीतल एक वर्ल्ड आइकन एथलीट है, आर्मलेस आर्चर वर्ल्ड वाइड, और उसके मैचेस को देखने के लिए india ही नहीं, जो बाहर कंट्री के लोग थे वो भी टिकट बाय करके उसका मैच देखने आए थे।
और बड़ी पर्सनैलिटी है जिनसे आप मिले थे, श्री नरेंद्र मोदी जी।
उनका जो ऑरा है, जो उनका वॉकिंग का पैटर्न है, जो माहौल होता है वहाँ पे।
हम्म। उस पर आपने सबसे मेजर इंजरी क्या देखी है?
डॉक्टर जय, सबसे पहले तो happy Diwali and welcome to the Pixowl Talks.
Thank you so much आप दोनों का इनविटेशन के लिए, और happy Diwali.
Happy Diwali sir.
Happy Diwali Kunal भाई।
आज वैसे तो दिवाली है और दिवाली के दिन हम बात करने वाले हैं प्राउड मोमेंट की। बड़ा प्राउड मोमेंट है वो, क्यों?
दिवाली पे दिए तो सब लोग जलाते हैं, बट कुछ
हम्म।
हाँ जी बिल्कुल
ऐसे लोग हैं जो अभी रिसेंटली हमारे देश का पूरा नाम ही इतना रोशन करके आए हैं कि दियों की तो क्या ही उसके आगे रोशनी होगी।
बिल्कुल।
और उस मोमेंट को आज हम जीना चाहते हैं आपके साथ। एक्चुअली क्या है कि उस मोमेंट पे बहुत से लोगों ने देखा होगा वो मोमेंट और अभी भी उस मोमेंट को फील करते होंगे जब जब वो वीडियोस हमारे सामने आती है वो गानों के साथ। और काफ़ी अच्छा लगता है जब कोई पैरा ओलंपिक पे हमारे जो खिलाड़ी हैं उन्होंने उस गोल्ड को जीता, ब्राउन्स को जीता और उस टीम में सर आप थे, तो वो पूरा एक्सपीरियंस हम आपसे जानने वाले हैं कि कैसे कैसे चलता है। और उस एक्सपीरियंस के साथ साथ जो हमारी ऑडियंस है उनको भी सीखने को मिलेगा कि अगर वो भी इसी तरीके से अपना नाम रोशन करना चाहते हैं या किसी भी स्पोर्ट्स पे वो आना चाह रहे हैं तो कैसे अपनी फिटनेस को वो मेंटेन कर सकते हैं। तो आज के podcast पे हम ये सारी बातें करने वाले हैं।
बिल्कुल।
पर उससे पहले सर मैं चाहूँगा कि ऑडियंस आपसे कनेक्ट कर पाए, तो उसके लिए आप एक छोटा सा इंट्रोडक्शन अपना दीजिए जिससे कि हमारी ऑडियंस को पता चल सके कि एक्चुअली में जो हमें ये एक्सपीरियंस पे ले जाने वाले हैं वो है कौन।
मेरा नाम जय यादव है और मैं इंडियन archery Team का फिजियो 2019 से हूँ। पहले मैंने एबल टीम के साथ काम किया था, उसके बाद थोड़ा ब्रेक लिया था क्योंकि बाकी टीम्स के साथ मेरा असाइनमेंट था, लाइक एथलेटिक के साथ या ग्लेनमार्क स्विमिंग के साथ।
हम्म,
एंड 2022 में मैंने वापस archery ज्वाइन करी थी, तब से मैं पैरा के साथ ही हूँ।
हम्म,
और मैंने बीच बीच में प्रो कबड्डी भी किया है, प्रो वॉलीबॉल भी किया है, तो स्पोर्ट्स फिजियो हूँ बेसिकली। तो एथलीट के साथ काम करके मज़ा आता क्योंकि क्रिकेट खेलते थे तो ये था कि यार कोई तो आता है फील्ड पे ठीक करके जाता है, बट ये नहीं पता था कि वो फिजियो होता है।
हम्म।
तो फिर पूछा लोगों से, पता लगा, तो लाइफ में हो गया कि नहीं यार बनेंगे तो फिजियो बनेंगे।
हम्म। हम्म।
ओके।
तो जब बनने के बाद डिसाइड हुआ तो ये हुआ कि लाइफ में क्या करोगे, होता ना कि आपने कोर्स तो चूज़ कर लिया पर आगे क्या करना है,
हम्म।
हम्म।
बिल्कुल।
क्योंकि जब मैंने कोर्स ज्वाइन किया 2007 में, तब इतनी डिमांड नहीं थी प्रोफेशन की, लोगों को अवेयरनेस नहीं थी।
हम्म।
तो ये था कि क्या करना है। तो मेरा शुरू से था कि जब भी करूँगा बेटर करूँगा, स्पोर्ट्स में करूँगा और india को अल्टीमेटली एक दिन ओलंपिक में एज ए फिजियो रिप्रेजेंट करूँगा। That was my biggest dream ever I have in my life.
Okay.
हम्म।
तो वो अचीव करने के लिए मुझे 10 साल लगे हैं। तो ओवरऑल यही मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है।
नहीं सर, ये बहुत छोटा नहीं है, ये बहुत बड़ा इंट्रोडक्शन है। और दूसरी चीज़ ये कि सर देखिए, जानेंगे तो हम आपके उस दस साल के पूरे एक्सपीरियंस को, पर मेरे पास जो मतलब मेरे अंदर से जो आवाज़ आ रही है वो वही है जो मैंने आपको बताया कि मेरे को ओलंपिक की वो एक्सपीरियंस जानने हैं।
Thank you.
जब हम लोगों ने गोल्ड अपने हाथ पे लिया था वो क्या एक्सपीरियंस था, क्योंकि आप उस टीम के मेंबर थे और वो भी मेन Physiotherapist थे, वो वहाँ पे उस टीम को सपोर्ट कर रहे थे आप एज अ फिजियो। और उस मोमेंट को जब आपने फील किया तो कैसा एक्सपीरियंस था सर? थोड़ा थोड़ा हम जानना चाहेंगे उस एक्सपीरियंस के बारे में।
वो एक्सपीरियंस देखो, ओलंपिक की जो जर्नी थी हमारी, मतलब Paralympics की, एक महीना पहले हम लोग Paris चले गए थे ट्रेनिंग के लिए, जिसे हम प्री इवेंट ट्रेनिंग बोलते हैं, ताकि हम एनवायरनमेंट के साथ अडॉप्ट कर जाएं, एथलीट को क्लाइमेट समझ में आ जाए, कोई
ओके। हम्म।
हम्म, हम्म,
मेजर इश्यूज ना आए, लाइक हेल्थ वाइज फीवर ना हो, कोल्ड ना हो, लूज मोशन ना हो, क्योंकि आपको एक महीना सिर्फ ब्रेड खाना है या लेस स्पाइसी और लेस ऑयली खाना है, जो india में बहुत रेयर होता है,
हम्म,
हम्म।
बिल्कुल।
क्योंकि हमें आदत होती है दाल चावल पराठा खाने की, तो वहाँ पे ये चीज़ें नहीं मिलती।
बिल्कुल।
तो वो एक मेजर स्ट्रगल है <laughs> सबके लिए, एथलीट के लिए भी, स्टाफ के लिए भी। तो वो एनवायरनमेंट अडप्ट करने के लिए, कल्चर अडप्ट करने के लिए हम लोग जाते हैं, तो ट्रेनिंग करते हैं। तो उसके बाद हमारी जब जर्नी स्टार्ट हुई तो सबसे बड़ा यही था कि यार प्रेशर होता है पूरी दुनिया की और पूरे देश की उम्मीद होती है कि यार ओलंपिक होने वाला है,
हम्म, बिल्कुल।
बिल्कुल।
स्पेशली इंडियंस की,
हम्म,
हम्म।
कि यार मेडल आना चाहिए, ठीक है।
बिल्कुल।
जो मीडिया पूरे साल कभी फोकस नहीं करती वो लास्ट में आपको इतना पूछती है, सर ट्रेनिंग कैसी चल रही है, मेडल आएगा नहीं आएगा, तो वो एक प्रेशर बिल्डअप होता है।
हम्म, हम्म,
तो उस प्रेशर को टेक ऑफ करने के लिए बहुत सारी चीज़ें यूज़ करनी पड़ती है, लाइक मेडिटेशन करो, माहौल अच्छा रखो टीम का, हाँ, एक हेल्दी बॉन्डिंग रखो, लाइक फैमिली, क्योंकि आप फैमिली से भी दूर हो, आपके लिए वही परिवार है,
कूल रखो। हम्म, हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल।
बिल्कुल।
हम्म।
क्योंकि वहाँ दिन होता है यहाँ रात होती है, तो वो चीज़ें भी एक रहती हैं।
हम्म।
तो वो माहौल वहाँ से हमने स्टार्ट किया। एंड जब ओलंपिक विलेज में पहुँचे वो फीलिंग मतलब एक्सप्रेसलेस है कि आप जाते हो गूज बम्प आते हैं, आप एक ऑडियंस को देखते हो, इतने सारे एथलीट्स को देखते हो, अलग अलग कंट्रीज़ को देखते हो, फिर आप इंडियन हाउस देखते हो जहाँ पे india टीम पूरी की पूरी टीम रुकती है, not even archery, athletics होती है, स्विमिंग होती है, बैडमिंटन होता है, टेबल टेनिस वाले होते हैं, वेट लिफ्टिंग वाले होते हैं, कनोइंग वाले होते हैं, पूरी इंडियन कंटीजेंट वहीं के वहीं रुकते हैं एक हाउस में।
हम्म। ओके। हम्म हम्म। सभी लोग होते हैं वहीं पे। ओके।
तो वो एक अच्छा माहौल होता है, सभी फैमिली की तरह रहते हैं, इंजॉय करते हैं, साथ में मील खाने जाते हैं, साथ में आते हैं।
हम्म।
हाँ, ट्रेनिंग सबकी अलग अलग होती है, तो बसें सबकी अलग अलग होती हैं, तो फिर अपने जगह पे अलग अलग जाते हैं।
अच्छा। हम्म
बाकी मेडल आता है तो भी जीतते हैं, आके चीयर्स करते हैं, केक काटते हैं, तो एक अलग फीलिंग होती है। तो वो फीलिंग वर्डों में तो एक्सप्रेस नहीं हो सकती यार, मैं बोलूँ कि नहीं मैं एक्सप्लेन कर दूंगा वर्डों में तो शायद थोड़ा गलत चीज़ है उस चीज़ को, वो जीना एक अलग फीलिंग है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो सर बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
हम्म वो तो अलग ही चीज़ है सर, क्योंकि एक्चुअली क्या है, जब हम टीवी पे ही देख रहे होते हैं तभी एकदम से ही जो आता है ना कि जीत गए हैं और लोग चीखते हैं एकदम से।
हाँ।
और पर उससे पहले सर मैं ये क्लियर करूंगा ऑडियंस को कि आपकी टीम में कौन कौन था जब आप कर रहे थे, कितने लोग थे आप लोग?
आ, मेरी टीम में सिक्स प्लेयर थे।
ओके।
राकेश जी थे, हरविंदर, श्याम सुंदर जो अभी डीएसओ है राजस्थान में, बीकानेर में, और अपना पूजा sheetal devi जो one of the best athlete है, आर्मलेस आर्चर है,
हम्म। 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 बहुत बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
बहुत फेमस है वर्ल्ड में
जी।
हम्म
और एक आइडियल भी है वो,
बिल्कुल।
हम्म।
ठीक है। और फिर हमारे सरिता थी फरीदाबाद से।
हम्म।
तो हमारे सिक्स एथलीट थे, दो कोचेस थे, एक अभिलाषा देवी मैम थे और एक गौरव शर्मा थे और मैं था।
हम्म। ओके।
ओके, जिसमें से हम दो Bronze और एक गोल्ड जीत कर आए हैं।
हाँ, उम्मीद तो हमें सिक्स की थी, बट थोड़ा हमारा लक उस दिन बुरा था।
हम्म। नहीं नहीं सर, क्योंकि जो हम लोगों ने देखा और जो राकेश जी का आपने नाम लिया है और जिस हिसाब से वो खेले, वो जो रेनिंग वाला जो आपने
बारिश के अंदर जो उन्होंने परफॉर्म किया है।
हाँ,
वो आपने जो दिखाया वो पिक्चर, वो सर वो आउटस्टैंडिंग पिक्चर है, क्योंकि वो और वो वो मोमेंट जो है वो जब वो वहाँ पे, क्योंकि बारिश में खेलना कितना, मुझे नहीं लगता कि इतना इजी होगा।
देखो आईपीएल देखते हैं या और कोई गेम देखते हैं हम, तो बारिश में लोग भाग जाते हैं,
हम्म। हाँ
हम्म।
ठीक है, ऑडियंस भी चली जाती है, प्लेयर्स भी डगआउट में चले जाते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
पर archery एक ऐसा इवेंट है जिसमें बारिश में भी फाइनल होता है, बारिश में भी मैचेस होते हैं, तो
हाँ।
हम्म।
ऑडियंस भी नहीं जाती, ऑडियंस भी खड़ी रहती है, इंजॉय करती है। क्योंकि जो बुल साइज बोलते हैं ना, जब वो टेन पे टेन लगता है ना, बुल साइज में जाके एरो लगता है,
हम्म। हम्म।
हम्म।
तो फीलिंग देखने का नज़ारा और वो अलग ही होता माहौल।
बिल्कुल।
और उस टाइम आपका मेंटली फोकस बहुत इंपॉर्टेंट है। तो राकेश एक बहुत टफ एथलीट है, मेंटली भी फिजिकली भी, क्योंकि इतनी हैवी रेन में और विंड में, रेन के साथ विंड में एरो चलाना, अपने आप को स्टेबल रखना और अपने आप को सेमीफाइनल तक लाना, वन इन मिलियन एक्सपीरियंस है वो एंड वो फीलिंग राकेश ही बता सकता कि क्या थी exactly
हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
Right.
being as a staff being as a Indian team member बस हमें यही था कि यार आज तो हमें करना है
बिल्कुल।
हम्म।
और हमें राकेश से पूरी उम्मीद थी उसने किया। तो वो जब हमने वर्ल्ड archery की पिक्चर देखी ना तो सभी लाइक स्पीचलेस हो गए थे कि यार कुछ नहीं कर सकते मतलब इतनी ज़बरदस्त मैच की परफॉर्मेंस तो थी, थी वो पिक्चर जो क्लिक की थी वो वन इन मिलियन थी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। पर मैं ये कहूँगा कि लोग बहुत जल्दी भूल जाते हैं चीज़ों को, बहुत तेज़ी से एकदम से वायरल होती है चीज़ें, फिर एकदम से भूल जाते हैं लोग। तो उस मोमेंट को हम भूले ना। और मैं तो ये चाहूँगा कि ऐसी धीरे धीरे आप लोगों के जितने भी आपकी टीम है, लोग आपको इनवाइट करें, आप लोगों को बुलाते रहें और उसी तरीके से आपको अप्रिशिएट करें। जब हरविंदर जी ने सर वो गोल्ड जीता तो उसमें कोई क्या मोमेंट थे उस टाइम पे जब आप कर रहे थे वहाँ पे?
वो दिन हमारा लाइक नाइन ओ क्लॉक के आसपास स्टार्ट हुआ था सुबह
हम्म।
ओके।
जिसमें हरविंदर को पहले प्री क्वार्टर खेलना था फिर क्वार्टर खेलना था फिर सेमी खेलना था फिर फाइनल खेलना था। मतलब gold medal जीतने तक उसे चार मैचेस खेलने थे।
अच्छा।
एंड प्री क्वार्टर वाज थोड़ा सा ओके ओके था क्योंकि इजी था। एंड क्वार्टर थोड़ा टफ था जो हमें निकालना बहुत इंपॉर्टेंट था। और आई थिंक हरविंदर की लाइफ टाइम का ये सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस रहा है
हम्म।
ओके।
कि चार बैक टू बैक एक ही दिन में मैच जीतना वेरी शॉर्ट स्पैन में
अच्छा।
हम्म।
और gold medal india के लिए जीतना बहुत बड़ी बात है।
बहुत बड़ी बात है।
तो जब उसने लास्ट शॉट मारा ना ten and we were like कि बस अब हमने दुनिया फतेह कर ली है।
हम्म। हम्म।
हम्म।
जो गूज बम आए थे जो ऑडियंस ने india को प्यार दिया वहाँ पे जो हुटिंग हुई है india के लिए वो बेस्ट थी।
हम्म। आउटस्टैंडिंग।
ओके।
और उसके बाद जब तिरंगा लहराता है राष्ट्रगान बजता है उतनी ऑडियंस के बीच में तो लगता है यार अब अब कर दिया हमने।
हम्म। हम्म।
हम्म।
हिंदुस्तान का नाम अब हो गया।
कहीं ना कहीं।
एंड I guess काफ़ी सालों बाद, काफ़ी डेकेड्स बाद india ने गोल्ड जीता है शायद archery में।
archery में पहला गोल्ड है
ओके।
अच्छा।
जब से इवेंट्स हो रहा है archery का चाहे वो एबल बॉडी हो या पैरा हो हरविंदर इंडिविजुअल एथलीट है जिसने गोल्ड जीता archery के लिए
ओके।
वाह,
पिछले 25-30 सालों में। तो ये पूरे देश के लिए और archery एसोसिएशन ऑफ india के लिए हम सब के लिए गर्व
बहुत बड़ी बात है,
बहुत गर्व की बात है।
की बात है।
बहुत बहुत गर्व की बात है सर। जब आप रिटर्न आए, मतलब जब आपने आप अवार्ड आप लेकर के आए, आपने गोल्ड जीता है, तो india का क्या रिएक्शन था जब आप india आए, तो क्या आपका एक्सपीरियंस रहा वहाँ पे?
एक्सपीरियंस एयरपोर्ट पे पहली बार मैंने इतना मीडिया और ऑडियंस देखा था।
अच्छा।
नर्वसनेस थी बहुत सारी। अगर वो क्लिप कहीं वायरल हुई होगी देखा होगा आप लोगों ने। मेरे को बस ये था कि बस अब निकल के भाग जाओ यार।
ओके।
<laughs> इनको नहीं फेस कर सकता क्योंकि वो नर्वसनेस होती है।
हाँ।
हम्म।
क्योंकि ढोल बज रहे हैं सब लोग माला लेके खड़े हैं ठीक है इंटरव्यू लेने के लिए खड़े हैं आपको आदत नहीं होती।
हम्म।
हम्म।
सही बात।
तो वो एक नर्वसनेस होती बस मैं और एक सरिता का कज़न था, ब्रदर था, तो हम दोनों ने बहुत जल्दी निकले हम बाहर कि यार नहीं हम फेस नहीं कर सकते क्योंकि हमने कभी किया नहीं है लाइफ में, तो एक
हम्म। हम्म।
हम्म हम्म
डर भी रहता है कि यार कुछ गड़बड़ ना हो जाए।
हम्म
तो इन दो सिक्योरिटी अच्छी थी, फिर भी हम लोग अपने आराम तक पैसेज तक पहुँचे थे।
ओके।
तो वो फीलिंग अलग ही थी, बहुत ही अलग थी, बहुत स्पेशल थी।
खुशी थोड़ी और ज़्यादा होगी क्योंकि वो बचपन का आपका ड्रीम था।
खुशी खुशी बहुत ज़्यादा थी क्योंकि उस ड्रीम को जीने के लिए दस साल लगे हैं, तो बहुत मेहनत लगी है, तो वो फीलिंग ही बहुत अलग थी, बहुत स्पेशल थी, जो मैं कभी नहीं भूल सकता।
जी। बिल्कुल।
बिल्कुल। जैसे आज सर आपने राकेश जी का हमने बात करी और इसके अलावा अरविंदर जी की बात करी, तो एक और एथलीट हैं जिन्होंने आपके साथ आपकी टीम में आपका नाम रोशन किया, पूरे भारत का नाम रोशन किया, sheetal devi. और उनको मेरे को ऐसा लगता है कि वर्ल्ड में लोग जानते हैं आज की डेट में, तो उनके साथ आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा, क्या रहा उनके साथ आपका?
शीतल एक वर्ल्ड आइकन एथलीट है, आर्मलेस आर्चर वर्ल्ड वाइड, और उसके मैचेस को देखने के लिए india ही नहीं, जो मतलब Paris में india के लोग रहते हैं वही नहीं, जो बाहर कंट्री के लोग थे वो भी टिकट बाय करके उसका मैच देखने आए थे,
बिल्कुल। अच्छा।
हम्म।
उसको सपोर्ट किया। तो इस लेवल की वो एथलीट, इस लेवल की आइडियल पर्सन है वो, बहुत डाउन टू अर्थ, बहुत हम्बल, सबका ख्याल रखने वाली, पूरी टीम को मोटिवेट करने वाली, बहुत ही अच्छी लड़की है, बहुत ही अच्छी एथलीट है, क्योंकि बहुत यंग है, उसे मतलब और चीज़ें नहीं आती, दिल से बहुत साफ़ है, बहुत नेचर अच्छा है,
हम्म
सेवनटीन ईयर्स ओल्ड.
सेवनटीन ईयर्स ओल्ड है और अपने गेम को लेके बहुत पैशनेट है।
हम्म
उसे है कि नहीं जो मैं कर रही हूँ अच्छा करूँ और अच्छा करती रहूँ,
हम्म।
हम्म
तो उसके साथ काम करने का मज़ा भी आता है, क्योंकि वो चीज़ों को समझती है, सीखना चाहती है, तो काम करने में बहुत मज़ा आता है।
हम्म। तो ये तो सर प्लेयर्स के थे एक्सपीरियंस। आप एक और बड़ी पर्सनैलिटी है जिनसे आप मिले थे, उनका नाम है श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे, तो जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं। क्या रहा आपका एक्सपीरियंस उनके साथ जब आप मिले उनसे, तो कैसा एक्सपीरियंस था आपका उनके साथ मिलने का?
बिल्कुल।
मोदी जी से मिलने का एक्सपीरियंस बहुत स्पेशल रहा। उनका जो ऑरा है, जो उनका वॉकिंग का पैटर्न है, जो माहौल होता है वहाँ पे, बहुत ही अलग होता है, बहुत स्पेशल होता है, क्योंकि आप अपने देश के मेन लीडर से मिल रहे हो जो देश को चला रहा है,
हम्म अच्छा। बिल्कुल।
हम्म।
और जब वो आपको मिलता है, आपकी काम की तारीफ़ करता है, आप लोगों को क्रेडिट देता है जो भी आप लोग करते हो, तो उसकी अच्छा लगता है कि यार नहीं यार किसी ने तो पहचाना, किसी ने तो उस चीज़ की वैल्यू करी।
हम्म हम्म।
तो being as a leader he is the best PM we ever have in India, तो अलग ही है।
तो सर ये तो सारे एक्सपीरियंस हमने आपसे लेने की कोशिश करी और कोशिश की कि भाई लोगों को पता चले कि एक्चुअली में क्या हमने अचीव किया और उन मोमेंट्स को हमने दोबारा से जीने की कोशिश करी है।
बिल्कुल।
क्योंकि वो मोमेंट्स देखिए दोबारा तो आएंगे नहीं, और जो आप लोगों ने हमें दिलाया वो मेरे को लगता है कि अगले चार साल बाद फिर आ जाए, अच्छी बात है, गोल्ड ही आते रहे, सभी लोग गोल्ड लाएं, ये तो अच्छी बात है। पर इसके साथ साथ अगर हम बात करें अब थोड़ा सा टेक्निकली कि जब आप वहाँ पे काम कर रहे थे तो क्या चैलेंजेस आ रहे थे फिजियो से रिलेटेड प्लेयर्स को, क्योंकि वहाँ पे आपका वेदर भी चेंज हो गया था, मुझे जैसा जितना मैं अपना एक्सपीरियंस रखता हूँ, क्योंकि वहाँ पे आपका वेदर भी चेंज हुआ होगा, कुछ ना कुछ आप वहाँ पे जब प्रैक्टिस करते हैं, जब आप ग्राउंड पे होते हैं तो वहाँ पे चोटें भी लगती हैं, कुछ ना कुछ स्क्रैचेस भी आते हैं, कहीं पे बॉडी भी हमारी हील मांगती है, तो क्या चैलेंजेस आ रहे थे आपको वहाँ पे?
हम्म।
तो पहली बात, इंदो हम एक महीना पहले गए थे, तो जहाँ पे हम कम से कम पेरिस से हंड्रेड किलोमीटर दूर थे, जहाँ पे हम ट्रेनिंग कर रहे थे, वहाँ का और मेन पेरिस का क्लाइमेट बहुत डिफरेंट था।
हम्म, हम्म।
ओके।
पेरिस में कभी भी बारिश हो जाती थी, कभी भी धूप हो जाती थी, इवन मैच डे भी।
अच्छा। अच्छा।
तो बॉडी को एक नॉर्मल टेम्परेचर में रखने के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि एथलीट को वार्म अप कराओ, बारिश में ना भीगे, वुलन कपड़े जो भी जैकेट्स हैं वो पहन के रखे ताकि टेम्परेचर बेटर रहे, डिहाइड्रेटेड ना हो क्योंकि सडन धूप हो गई है, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें होती हैं। बाकी हम मेजर फोकस करते हैं स्ट्रेचिंग करो, वार्म अप करो, ठीक है, कूल डाउन अच्छे से करो, ये सारी चीज़ों पे ध्यान रखते हैं। तो उनका डाइटरी पैटर्न अच्छे से, स्लीप क्वालिटी क्या है जो बहुत मैटर करती है रिकवरी में, स्लीप क्वांटिटी क्या है, रेस्टिंग हार्ट रेट क्या है, ये सारी चीज़ें हम मॉनिटर करते थे डे बाई डे, ताकि हम उन चीज़ों के हिसाब से प्लान कर पाएँ कि आगे हमें क्या करना है। एंड archery एक ऐसा गेम है जिसमें सडन इंजरीज नहीं होती, ओवर यूज इंजरीज होती हैं, तो ऐसे कोई मेजर चैलेंजेस ऑन फील्ड नहीं आते जो ऑफ फील्ड होते हैं,
ओके।
हम्म।
क्योंकि आप सालों से एक ही प्रैक्टिस कर रहे हो, चार पाँच घंटे आठ घंटे, और एक ही पोस्चर में कर रहे हो, तो वो ओवर यूज ट्रेनिंग की वजह से इंजरीज होती हैं, जिसे हम टाइमली मॉनिटर करके मैनेज करते हैं। उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट फिजियो टेक्निक होती हैं, रिकवरी वाले पार्ट्स होते हैं, जैसे आइस बाथ हो गया, मसाज हो गया, ठीक है, तो वो चीज़ें, स्ट्रेंथनिंग पार्ट हो गया, तो वो सारी चीज़ें करते थे।
ओके। तो सर जैसे अभी आपने बात करी, हम archery की बात करें, बट जो आपकी स्पेशलाइजेशन है Sports Physiotherapy में, और आपने बताया भी है कि जो physiotherapy टेक्निक्स आप यूज़ करते हैं, तो physiotherapy का किसी भी स्पोर्ट्स में क्या रोल है?
हम्म। physiotherapy का हर स्पोर्ट्स में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। वार्म, स्पेशली जब कोई भी गेम का प्री सीजन स्टार्ट होता है, ठीक है, तो आप एथलीट को स्क्रीन करते हो, पूरा मॉनिटर करते हो कि उनको इंजरीज कौन सी रही हैं प्रीवियसली, कौन सी होने की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है, एथलीट का आप बीपी, शुगर, पूरा स्ट्रक्चर एनालिसिस करते हो, उसका पोस्चर कैसा है, उसका स्पीड कैसा है, उसका जंप कैसा है, सब कुछ, ठीक है, स्ट्रेंथ कैसा है, उस हिसाब से आप कोच और एसएनसी जो स्ट्रेंथ ट्रेनिंग कोच होते हैं टीम के साथ, उनके साथ डिस्कस करते हो कि इनके इस पार्ट पे काम करना है ताकि हम बेस्ट परफॉर्मेंस निकाल पाएँ और इंजरी को मैक्सिमम हम बचा पाएँ, क्योंकि जो भी सीजन होता है बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन का होता है और बैक टू बैक मैचेस होते हैं, तो उस हिसाब से हमें चीज़ें प्लान करनी होती हैं, तो वो चीज़ें होती हैं सर।
ओके। अच्छा। हम्म। ओके। ओके। ये जो Sports Physiotherapy है, ये नॉर्मल physiotherapy से कुछ डिफरेंस है या फिर उसमें भी इसी टाइप से सब चीज़ें करते हैं?
नहीं, बहुत डिफरेंस है।
जैसे आप एमबीबीएस करते हो, उसके बाद आप स्पेशलाइजेशन करते हो, एमडी करते हो, एमएस करते हो।
हम्म। हम्म।
वैसे physiotherapy बीपीटी के बाद आप एमपीटी करते हो, आप स्पोर्ट्स में करो, कार्डियो में करो, न्यूरो में करो, गाइड जीरियाट्रिक में करो, पीडियाट्रिक में करो, गाइनी में करो, whatever you like it आप उसमें करो, उसके हिसाब से होता है।
Okay.
बैचलर एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप सेम चीज़ें सीखते हो, बस स्पेशलाइजेशन अलग चीज़ होती है।
हम्म।
तो दोनों चीज़ें अलग अलग है। ऐसा नहीं कि बीपीटी करके आप सोचो कि नहीं मैं ये चीज़ कर दूंगा वो चीज़ कर दूंगा, नहीं, आपको स्पेशलाइजेशन सीखनी पड़ेगी।
ओके।
ऐसा नहीं कि बीपीटी करके आप चीज़ें नहीं कर सकते, स्पोर्ट्स में कर सकते हो, बट आपको टेक्निक सीखनी पड़ेगी, अपना स्किल इन्हांस करना पड़ेगा, क्योंकि कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड है।
हम्म। ओके।
आपकी थोड़ी सी मिस्टेक आपके एथलीट का और आपका दोनों का करियर ख़राब कर सकती है।
बिल्कुल।
ओके।
तो being as a BPT holder आपको अपनी स्किल्स अपग्रेड करनी पड़ेगी अगर आपको स्पोर्ट्स में आना है तो। आपको चीज़ें quick analysis, quick assessment, quick treatment, आपको समझ, क्विक डिसीजन मेकिंग आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो ही की रोल है स्पोर्ट्स फिजियो का ऑन फील्ड।
हम्म। ओके। हम्म।
ऑफ फील्ड फिर आपका रिहैब और बाकी चीज़ें आती हैं।
तो सर इसी के साथ साथ आपके करियर में कुछ नोन नाम और जुड़े हैं, जैसे कि pro kabaddi, pro volleyball and Abhinav Bindra targeting performance centre, तो वहाँ पर क्या एक्सपीरियंस रहा आपका?
वहाँ पे एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा मेरा, क्योंकि अभिनव सर का एक इनिशिएटिव था जो india में बेस्ट टेक्नोलॉजी लाने का, टेक्नो बॉडी का, जो स्पेशलाइज है असेसमेंट और रिहैब में।
ओके। हम्म।
तो वो चीज़ें इटली बेस्ड टेक्नोलॉजी है जो सीखने में बहुत मज़ा है।
ओके।
जो उनके पर्सनल फिजियो थे डॉक्टर दिग्पाल रनावत, उनसे सीखने को मिला।
हम्म।
जो टेक्नोबॉडी की इटली की टीम थी उन्होंने आकर ट्रेनिंग दी।
ओके।
तो वहाँ पे जो हाई एंड क्लाइंट आते थे लाइक सौरभ घोषाल जो India number seventeen, world number seventeen squash player रहे हैं, एशियन गेम्स डबल मेडलिस्ट रहे हैं, तो उनके साथ काम करने का मज़ा।
ओके।
एक बार आ, अनिल कपूर सर आए थे, उनको ट्रीट करने का, तो एक अलग एक्सपीरियंस था कि हाई एज क्लाइंट्स को या एथलीट को आप कैसे देखते हो, कैसे असेस करना होता है, कैसे ट्रीट करना होता है।
अच्छा।
तो एक मेंटोर की ज़रूरत होती है, तो उस तरह की चीज़ें मैंने वहाँ पे सीखी और उस टेक्नोलॉजी को कैसे यूज़ करना डेली लाइफ में, being as a patients के लिए या एथलीट के लिए, वो हाई एंड टेक्नोलॉजी का लर्निंग था वो।
हम्म। okay.
और प्रो कबड्डी में सर
प्रो कबड्डी मैं तमिल थलाइवा से था।
कौन सी टीम से थे आप? अच्छा।
सीजन नाइन में हिस्ट्री में पहली बार तमिल थलाइवा सेमीफाइनल पहुंची थी, ठीक है, मतलब सीजन फाइव से पार्टिसिपेट करती है वो, तो सीजन नाइन में सेमीफाइनल पहुंचे थे।
अच्छा।
बहुत ही इंटरेस्टिंग जर्नी रही, बहुत कभी कभार नोकझोंक भी होती है एथलीट्स के साथ, क्योंकि ओपिनियन मैटर्स, ठीक है, सब एक पेज पे नहीं आ सकते, तो वो चीज़ें होती हैं।
अच्छा। हम्म।
But we are like family, एक टीम बॉन्ड था कि नहीं यार हमें जीतना है, हमें आगे जाना है, क्योंकि हमारा तो पहला लेग था बैंगलोर में जो था, आठ में से हम पाँच मैच हारे थे, दो ड्रॉ खेले थे, एक जीते थे, एंड उसके बाद हमें रिमेनिंग चौदह मैचेस और खेलने थे।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो जिसमें हमें ये था कि यार मैच तो जीतना पड़ेगा, क्योंकि जब आप बैक टू बैक हारते हो ना तो फैंस का गुस्सा, ट्रोल होना, ठीक है, टीम का माहौल,
हम्म। हम्म। खुद का भी कॉन्फिडेंट लूज होता है।
खुद का भी कॉन्फिडेंस।
हम्म।
हम्म।
एंड जब आप डग आउट से बाहर निकलते हो ना तो ऑडियंस जो हुटिंग करती है, गालियाँ देती है या जो भी करती है,
हम्म।
हम्म।
तो आपका चेहरा फेस डाउन होता है, तो वो आपका कहीं ना कहीं मोराल तोड़ता है।
हम्म।
फिर, फिर भी हमारी टीम, ऑनर्स एंड मैनेजमेंट इतने अच्छे थे कि हम लोगों ने टीम को बैकअप किया कि नहीं यार चलो पुणे से एक फ्रेश स्टार्ट करेंगे। पुणे में अगेन हमारे आठ मैचेस थे जिसमें से हम छः जीते, दो ड्रॉ खेले। तब हमें लगा कि नहीं यार अब हम कर सकते हैं कुछ।
हम्म।
फिर हम हैदराबाद गए, वहाँ मैचेस जीते, ड्रॉ खेले एंड फाइनली हमने सेमीफाइनल में हारे हम। तो एक अच्छा एक्सपीरियंस था ओवरऑल, थोड़ा खट्टे के साथ शुरू हुआ था, एट द एंड बहुत अच्छा रहा, फ्रूटफुल रहा टीम के लिए भी।
हम्म।
तो आपने उस पर बताया था कि जैसे जब हम लोग archery की बात करते हैं तो वहाँ पे आपके ऑन ग्राउंड आपको कोई कभी कोई इंजरी होने के चांसेस बहुत ही रेयर होते हैं।
बहुत रेयर होते हैं, बहुत रेयर होते हैं।
बट जैसे आप कबड्डी की बात करते हैं वहाँ पे तो हर मैच पे ही कोई ना कोई इंजरी होती होगी, तो वो कैसे मैनेज होता है फिर?
हम्म। वहाँ, वहाँ पे बीइंग एज ए फिजियो मैं रिलैक्स तो नहीं बैठ सकता <laughs> कबड्डी में एटलीस्ट एंड फुटबॉल में, क्योंकि वहाँ पे आपको लाइक बहुत ही अटेंशन के साथ बैठना पड़ता है।
ओके। हम्म।
हम्म।
फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के साथ इंजरीज होने की प्रोबेबिलिटी रहती है, आपको टेंटेटिव रहना पड़ता है, आपको समझना पड़ता है, आपका डिसीजन मेकिंग बहुत ही स्ट्रांग होना चाहिए कि अगर एथलीट को इंजरी हुई है तो वो अगला मतलब अगले टाइम पे मैट पे जा सकता है या नहीं जा सकता है, वो डिसीजन आपका फाइनल होना चाहिए। उसमें इफ़ एंड बट नहीं आना चाहिए कि नहीं यार खेल भी सकता है नहीं भी खेल सकता, ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म।
नहीं खेल सकता मतलब नहीं खेल सकता, ठीक है, क्योंकि टीम से ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्लेयर है,
राइट।
हम्म।
क्योंकि आपके गलत डिसीजन से उसका कैरियर ख़त्म और टीम तो ख़त्म होगी होगी,
हम्म।
हम्म।
ठीक है। तो आपका डिसीजन स्ट्रांग होना चाहिए, आपके कोच के साथ आपका बॉन्ड अच्छा होना चाहिए, उसे वो चीज़ समझ में आनी चाहिए और एक चीज़ें हेल्दी रहनी चाहिए कि टीम के लिए आगे काम आए, क्योंकि अगर आपने गलत डिसीजन लिया तो फिर अगले मैच में भी इम्पैक्ट पड़ेगा।
हम्म।
तो सर जैसे आपका एक्सपीरियंस जो रहा है उस एक्सपीरियंस की अगर हम बात करें तो उस पर आपने सबसे मेजर इंजरी क्या देखी है सबसे ज़्यादा?
सबसे ज़्यादा मेजर इंजरीज जो मैंने लीग्स में देखी हैं ऑन फील्ड, तो मैंने पवन सहरावत की जो हाई फ्लायर है सो कॉल्ड, तो उनकी ग्रोइन इंजरी देखी थी प्री सीजन में, जो विद इन वीक हमने मैनेज कर लिया था।
हम्म। हाँ। हम्म।
एंड जस्ट लीग स्टार्ट होने से चार पाँच दिन पहले उनका ए सी एल टीयर हुआ था, ठीक है।
अच्छा।
इन तो थोड़ी कहना तो नहीं चाहिए पर टू बी वेरी फ्रैंक हमारी थोड़ी अनबन हुई थी उस डिसीजन को लेके, ठीक है, थोड़ी खटास हो गई थी जो शायद आगे तक रहे।
हम्म। हम्म।
तो वो थी दो मेजर इंजरीज, क्योंकि वो था कि उनको समझ नहीं आ रहा था कि करना क्या है, उनको खेलना था और मुझे था कि नहीं यार आप नहीं खेल सकते, तो वो थोड़ी सी एक अनबन थी हमारी, ठीक है। बाकी वॉलीबॉल में मैंने थंब इंजरी देखी है, हमारे एक फोर्टी टू ईयर्स प्लेयर थे रितेश कुमार जी, डाइव करते हुए उनको बॉल लगा और थंब फ्रैक्चर हो गया।
ओ।
ओके।
बट लकली वो हमारा लास्ट मैच था लीग का तो फिर हमें टाइम था चीज़ों को मैनेज करने का ऑफ सीजन में तो वो था। ये तीन जो मेजर इंजरी ऑन फील्ड मैंने देखी है वो ये है। क्रिकेट में जब मैंने लाइक पंजाब क्रिकेट के लिए जो रणजी सिलेक्शन ट्रायल्स के लिए कैंप में मैं गया था उसमें ऐसा कोई मेजर इंजरीज नहीं आई थी क्योंकि वो पंद्रह बीस दिन का कैंप था तो उसमें ऐसा कोई इंजरीज नहीं थी जबकि matches back to back T twenty हम खेलते थे दिन में दो दो या तीन तीन मैचेस खेलते थे बट उसके हिसाब से रिकवरी की चीज़ें हमने प्लान कर रखी थी तो वहाँ पे वो कुछ मेजर इश्यूज नहीं हुआ था।
तो ये तो बहुत होता होगा सर कि जब आपके साथ खिलाड़ी की अनबन होती होगी क्योंकि खिलाड़ी कहता होगा कि नहीं मुझे तो खेलना है।
यार ये ना लाइक सास बहू वाला रिश्ता है। <laughs> ठीक है एक ही घर में रहना है पर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन तो रहेंगे।
हम्म। साथ में बिना साथ के रह भी नहीं सकते।
रह भी नहीं सकते और सह भी नहीं सकते।
हम्म।
ठीक है तो ठीक है कई बार चीज़ें होती हैं जब आपका ओपिनियन अलग होता है एथलीट का अलग होता है।
हम्म
क्योंकि देखो उतने सालों से उसने वो प्रैक्टिस करी है उसका मोराल है कि नहीं उसे खेलना है वो अपनी जगह गलत नहीं है।
हम्म।
हम्म
पर being as a sports staff being as a physio आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसे वो चीज़ समझाना कि ये मैच या ये मोमेंट आपके लिए कितना खतरनाक हो सकता है फ्यूचर के लिए।
हम्म
हम्म।
तो वो एक अंडरस्टैंडिंग बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि वो एक हीट ऑफ द मोमेंट होता है, ठीक है।
हम्म
तो जब दोनों का टेम्पर डाउन होता है, क्योंकि आप ऑलरेडी टेम्पर में नहीं रहोगे, क्योंकि आप फिजियो आप टेम्पर दिखा ही नहीं सकते और दिखाना भी नहीं चाहिए, क्योंकि आप टेम्पर दिखाओगे तो आप एथलीट को मोरल डाउन कर रहे हो।
बिल्कुल। हम्म।
आपको कूल काम उसको समझाना पड़ता है कि नहीं सर ऐसा है या भाई ऐसा है, ये आपके फ्यूचर के लिए ख़राब होगा, अभी ऐसा करना है या वैसा करना है। तो धीरे धीरे वो चीज़ें विद इन दो तीन मिनट के अंदर चीज़ें सॉर्ट हो जाती हैं, तो वो चीज़ें रहती हैं। तो वो चलता रहता है, कोच के साथ भी चलता है। कोच बोलते हैं नहीं यार प्लेयर को ग्राउंड पे लाना है, आप बोलते हो नहीं ला सकते, तो वो चीज़ें चलती रहती हैं।
ओके।
बहुत प्यारा रिश्ता है, वो चलता रहेगा।
<laughs> तो सर एक्सीडेंटल इंजरीज तो एक चीज़ हो गई, उसको तो शायद प्रिवेंट कर ही नहीं सकते, बट कुछ इंजरीज जो ग्रेजुअली एक एथलीट के अंदर डेवलप होती हैं कि वो धीरे धीरे टाइम के साथ बढ़ती जाती है, उन इंजरीज को प्रिवेंट करने के लिए कुछ टिप्स या कुछ आपके एक्सपीरियंस में ऐसे रहा हो कि इन इंजरीज को हम इस तरह से प्रिवेंट कर सकते हैं?
हम्म हम्म। तो जब मैंने बोला ना, हम जब प्री सीजन स्टार्ट होता है तो हम स्क्रीनिंग करते हैं, ठीक है।
जी।
हमारे पास पूरा मस्कुलोस्केलेटल फॉर्म होता है, उसमें हम एथलीट का हर चेक चेक करते हैं, उसका हिप का मोबिलिटी, शोल्डर का मोबिलिटी, थोरेसिक का मोबिलिटी, ठीक है, उसका नी का पोजिशनिंग क्या है, एंकल का स्टेबिलिटी क्या है, शोल्डर का स्टेबिलिटी क्या है।
ओके।
तो हम एसेंशियली डिस्कस करते हैं कि हम प्री हैब पे काम करेंगे। एक होता है रिहैब, एक होता है प्री हैब।
हम्म।
प्री हैब मतलब आपको इंजरी से बचाना है।
तो हम प्री सीजन में उस पर फोकस करते हैं, सीजन में भी उस पर फोकस करते हैं ताकि इंजरी ना हो, क्योंकि अगर कोई एक्सीडेंटल इंजरी हो गई या कुछ भी हो गया तो आप रिहैब करोगे, पर आपका मेन गेम है एथलीट को फिट रखना, ठीक है, इंजरी से बचाना।
हम्म।
तो प्री हैब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एथलीट को वार्म अप और कूल डाउन का इम्पोर्टेंस समझाना, उसके हाइड्रेशन का इम्पोर्टेंस समझाना, उसके स्लीप का इम्पोर्टेंस समझाना, तो वो सारी चीज़ें पे फोकस करते हैं।
हम्म। ओके। ओके।
तो अगर कोई अ, अपना करियर बनाना चाहता है, कोई एक खिलाड़ी है जो मतलब चाहता है कि वो भी ओलंपिक पे खेले या फिर किसी बड़े इवेंट पे india के लिए खेले, तो उसको किस तरीके से अपने आप को प्रिपेयर करना चाहिए स्टार्टिंग से ही, जिससे कि उसको आगे फ्यूचर पे कोई ऐसी प्रॉब्लम ना आए फिजियो से रिलेटेड?
तो जब भी india में मोस्टली एथलीट स्मॉल टाउन से निकलते हैं, ठीक है, जिन्हें कोई नॉलेज नहीं होती, स्पेशली पेरेंट्स को नहीं होती, ठीक है, जो भी वहाँ पे लोकल कोचेज होते हैं, तो या तो खेल के आ चुके होते हैं या किसी अंडर कोच के अंदर ट्रेनिंग करके आ चुके होते हैं।
हम्म
तो उन्हें वो उस एथलीट को समझाना होता है कि बेटा जो तुम्हारा गेम है उसके हिसाब से तुम्हारा वार्म अप क्या होना चाहिए, कूल डाउन क्या होना चाहिए, तुम्हारा वाटर इनटेक कितना इन ए डे होना चाहिए, ठीक है, तुम्हारी रिकवरी के लिए तुम्हें क्या प्लान्स करना है। तो वो सारी चीज़ों पे अगर वो फोकस करते आएंगे, और सबसे इम्पोर्टेंट उसके साथ साथ उनकी टेक्निक जिस भी रिस्पेक्टिव गेम में है उसकी टेक्निक बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर वो लैक होगी तो ख़राब होगा। लाइक हम स्कूल जाते हैं ना, तो नर्सरी में जो हम सीखते हैं ट्वेल्थ तक वो कैरी फॉरवर्ड करते हैं, आगे फिर हम कॉलेज में वही कैरी फॉरवर्ड करते हैं, क्योंकि
हम्म
जी।
वो हमारा बेस है। अगर बेस गड़बड़ हो गया तो सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो बेस से ही एथलीट को समझ में आना चाहिए कि उसे रिकवरी के लिए क्या करना है, बॉडी को फिट कैसे रखना है, वार्म अप कैसे करना है, कूल डाउन कैसे रखना है और मेंटली स्ट्रॉन्ग कैसे रहना है।
हम्म
क्योंकि स्पोर्ट्स एक ऐसा है जहाँ पे आपको विन से ज़्यादा डिफीट मिलती है,
बिल्कुल।
बिल्कुल।
ठीक है, तो उस डिफीट को कैसे लेना है, उसके बाद बाउंस बैक कैसे करना है, तो वो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो जर्नल अगर सर किसी को हमें बताना हो कि भाई कैसे कैसे वो कर सकता है, तो थोड़ा सा अगर उसको और थोड़ा डीप हम एक्सप्लेन कर सकें। कोई अगर हमें देख रहा है इस टाइम पे और वो किसी स्मॉल टाउन या किसी छोटे गांव से वो बिलोंग करता है और वो आपको देख करके फॉलो करना चाहे थोड़ा, देखिए एकदम से तो हम नहीं समझा सकते इस एक घंटे की चीज़ों पे, पर कुछ एक आइडिया आ जाए उसके पास कि उसकी लाइफ कैसे उसको मेंटेन करनी है।
हम्म। हम्म। हाँ, बिल्कुल।
आपने बताया ना कि नर्सरी पे सीखता हुआ बच्चा अगर वहीं पे उसको अच्छे से सिखा दिया जाए तो वो फिर जब ट्वेल्थ तक आता है तो वो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करता है।
हम्म। देखो, हर गेम में ना आपका बॉडी बायोमैकेनिक्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
हम्म।
तो आपका जो शोल्डर का स्टेबिलिटी है, आप कोई भी गेम खेलो शोल्डर स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, थोरेसिक मोबिलिटी बेटर होनी चाहिए ताकि शोल्डर अच्छी शेप में रहे, हिप की मोबिलिटी बेटर होनी चाहिए।
इस पर सर मैं थोड़ा सा और जानना चाहूँगा कि शोल्डर को कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, मतलब स्ट्रॉन्ग करने के लिए कोई ऐसी कुछ टेक्निक्स है जो जनरली कोई भी यूज़ कर सके और फिर उसको स्ट्रॉन्ग कर सके?
बहुत सारी जनरल टेक्निक है, आप थेराबैंड से इंटरनेशनल रोटेशंस कर सकते हो, शेकिंग मूवमेंट कर सकते हो शोल्डर की, बॉल्स के वन के जी डंबल के साथ, हाफ के जी डंबल्स के साथ, two K G, it's up to your strength, ठीक है।
जैसे? हम्म। हम्म।
एंड लूप बैंड के साथ एक्सरसाइज कर सकते हो, डब्लू कर सकते हो, आई कर सकते हो, वाई कर सकते हो, ठीक है। स्केपुलर स्टेबिलिटी कर सकते हो, ठीक है, वो बोसू बॉल पे हो सकती है, पुशअप के थ्रू हो सकती है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। थोरेसिक मोबिलिटी कर सकते हो।
ठीक है।
देन आप हिप मोबिलिटी में आते हो, जो इम्पोर्टेंट को फैक्टर है पूरी बॉडी के लिए, इशूज़ से बताने के लिए, क्योंकि जितना हमारा स्टिफ हिप होगा उतनी ज़्यादा हमें इंजरीज होने की प्रोबेबिलिटी रहती है।
अच्छा।
क्योंकि इनिशियली कोई भी हो, आप हो, मैं हूँ या एथलीट हो, सबको एक भ्रम रहता है कोर मतलब एब्डोमिनल एरिया,
हम्म।
हम्म।
नहीं, कोर मतलब आपका लोअर बॉडी भी आता है, जिसमें आपका glutes, hamstring, quads and abdominal area and back muscles ये होते हैं।
ओके। ओके।
ये जितना स्ट्रांग होंगे उतना जल्दी आप इंजरी से बचोगे, ये जितने वीक होंगे उतनी जल्दी इंजरी होने की प्रोबेबिलिटी रहेगी।
ओके।
तो इन चीज़ों पे ध्यान देना।
तो इनको कैसे जनरली हम स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं अगर इसको भी जन?
आ, जी, जो भी एथलीट स्टार्ट करते हैं अपना कैरियर, तो बेसिकली कोर तो सभी करते हैं, प्लैंक भी करते हैं, ठीक है।
बिल्कुल।
हिप की मोबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो नाइन्टी नाइन्टी कर सकते हैं, हिप का इंटरनेशनल रोटेशंस कर सकते हैं, लूप बैंड के साथ कर सकते हैं, ठीक है, डीप स्क्वाट्स में हिप मोबिलिटी कर सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें।
ओके।
ओके। इसके साथ साथ सर अभी आपने मेंशन किया था वार्म अप और कूल डाउन की जो इम्पोर्टेंस है, ठीक है, वो एक टर्म हो गया, सबको पता है कि भाई वार्म अप करना चाहिए, या हमें तो ये भी नहीं पता था कि उसके बाद कूल डाउन भी करना चाहिए।
हाँ जी।
<laughs> तो उसको आप थोड़ा सा एक्सप्लेन कर सकते हैं किसी भी एक स्पोर्ट्स का, चाहे आप एग्जांपल लेके कि किस टाइप से वार्म अप करना चाहिए, किस टाइप से कूल डाउन करनी चाहिए।
मैंने जैसे स्विमिंग में काम किया है, तो अगर जब आप स्विमिंग का वार्म अप प्लान करते हो तो आप उसमें देखते हो कि शोल्डर का पूरा मोबिलिटी आना चाहिए, ठीक है, नेक का मोबिलिटी आना चाहिए, नर्व स्ट्रेचिंग आनी चाहिए ताकि हाथों में नमनेस ना आए, ठीक है, फिर आपका हिप का मोबिलिटी आना चाहिए, ठीक है, फिर जंप्स आने चाहिए पावर के लिए चाहिए, फिर एंकल मोबिलिटी आनी चाहिए, ठीक है, एंडोरेंस आना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें होती हैं।
ओके। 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 और बिना वार्म अप के इन टास्क को परफॉर्म करना या फिर कोई भी स्पोर्ट्स खेलना कितना ज़्यादा नुकसान कर सकता है?
बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है, क्योंकि आपकी बॉडी रेडी नहीं उस मोमेंट के लिए, तो आप इंजरी को इन्विटेशन दे रहे हो कि आओ भाई मार के जाओ मुझे, ठीक है।
ओके।
तो वार्म अप का मतलब होता है कि आप अपनी बॉडी को प्रिपेयर कर रहे हो उस मोमेंट के लिए, हार्ट रेट को बढ़ा रहे हो, बॉडी टेम्परेचर को बढ़ा रहे हो ताकि आप परफॉर्म कर पाओ moment.
Okay.
And cool down का मतलब होता है कि आप बॉडी को, मसल्स को रिलैक्स कर रहे हो, ठीक है, and for the betterment of muscles lactic acid को रिड्यूस कर रहे हो, जो आपने गेम किया है, जो अभी ट्रेनिंग करी है, उसके बाद लैक्टिक एसिड निकलता है, उसको स्लो डाउन करते हो, कूल डाउन करके हार्ट को स्लो करते हो, क्योंकि जब आप वार्म अप करते हो, गेम करते हो, हार्ट बीट बढ़ता है, कूल डाउन में कम आना चाहिए, तब जाके आपका कार्डियक भी बेटर परफॉर्म करता है।
ओके। हम्म। ओके। ओके।
वैसे भी सर आज जब आप आए हैं, जब से आप हमारे साथ बैठे हैं, हम ऑफिस में भी बैठे साथ में, तब से वो जो ओलंपिक वाली वाइब है ना एक, वो तब से चल रही है। मैं तो शिवम भाई से कह रहा था ये क्वेश्चन हमें रखने ही नहीं है, मतलब <laughs> सारे बस ओलंपिक वाले क्वेश्चन होने चाहिए।
पर वो फिर ऑडियंस के लिए हमें, हम चाहते हैं कि जब कोई हमारे पास आता है गेस्ट तो हम ऑडियंस तक भी कुछ ऐसी चीज़ें पहुंचाने की कोशिश करें जिससे कि लोगों की कोई हेल्प हो सके, एजुकेट हो सके लोग।
बिल्कुल।
पर मैं सर उस मोमेंट में फिर जाना चाहता हूँ कि वो जो ओलंपिक वाली वाइब है, क्योंकि Diwali Special हमने आपके लिए ये जो मतलब डेडिकेट किया है ये वाला podcast हमने अपने भारत को, देश को, जो आप लोगों ने हमें गौरव दिलाया है, तो आपको क्या लगता है कि जिस हिसाब से india अभी चल रहा है, तो क्या लगता है आपको कि आने वाले टाइम पे india कितना आगे जाने वाला है?
बिल्कुल बिल्कुल। आगे आने वाले टाइम पे india बहुत आगे जाने वाला है यार, ठीक है, क्योंकि इस बार हमने पैरा में ट्वेंटी नाइन मेडल जीते, तो हमने नेक्स्ट के लिए फिफ्टी के आसपास का टारगेट रखा हुआ ऑलरेडी,
हम्म। हम्म। ओ।
Okay.
तो उसके लिए काम चलेगा, चल
हम्म।
All the best for that sir.
भी स्टार्ट हो चुका है, तो उम्मीद अच्छी है, अच्छा ही रहेगा।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये बस यही है, करते रहेंगे। अच्छा,
तो उस उस सारे मोमेंट पे हमने सारा जाना, पर मैं ये जानना चाहूँगा सर सबसे प्राउड मोमेंट क्या था जब आप, मतलब कई बार हम देखते हैं तो हम इमोशनल भी हो जाते हैं, या फिर कई बार हम, अगर हम विराट कोहली की बात करें तो भाई हमारा जोशीला हो जाते हैं, और जब हम सचिन जी की बात करें, सचिन सर की, तो वो थोड़े से इमोशनल हो जाते हैं, काम हो जाते हैं।
हम्म।
तो आपका क्या वो प्राउड मोमेंट था जिसमें आप बिल्कुल या फिर बहुत ही ज़्यादा जोश में आ गए थे या फिर बहुत ज़्यादा डाउन हो गए थे?
मैं मेरी लाइफ में तीन ऐसे मोमेंट हैं being as a sports physio जिन्हें मैं चार कभी नहीं भूल सकता।
हम्म। हम्म।
पहला, जब मैंने अपना कैरियर स्टार्ट किया था, तो अगर आप नाम जानते हो जैक्सन, जो india का पहला गोल जिसने मारा वर्ल्ड कप में अंडर सेवनटीन में, ठीक है, क्योंकि फीफा वर्ल्ड कप india पहला ही खेली है अंडर सेवनटीन का।
हम्म। ओके। बिल्कुल।
तो जैक्सन, थोएबा जो भी उड़ीसा एफसी के लिए खेलता है, अनवर अली, इन इन लोगों की टीम का फिजियो था मैं 2015-16 में। तो हम नाइकी प्रीमियम कप खेलने गोवा गए थे,
Okay.
ओके।
और बीइंग एज स्पोर्ट्स फिजियो मेरे लिए पहला वो मेजर इवेंट था, और बहुत प्रेशर था, क्योंकि जैसे आपने बोला कि बीपीटी और आगे एमपीटी में क्या डिफरेंस है, तो मैं बीपीटी पास आउट ही था, स्टिल अभी भी बीपीटी हूँ, हाँ स्किल्स मैंने अपग्रेड कर ली अपने।
हम्म। ओके.
तो वो एक मोमेंट था ना जहाँ पे हमें फाइनल हारना नहीं था, मतलब जीतना था, क्योंकि हमने लीग में एक मैच भी नहीं हारा था, और हमारा मैच सबसे टफ टीम में के साथ था, क्योंकि फाइनल में वही टीमें पहुंची थी जो सबको हराते हुए आई थी।
हम्म। ओके। हम्म।
तो हमारे बैक टू बैक तीन प्लेयर्स को इंजरी हुई थी, थोएबा को हुई थी, अजरुद्दीन को हुई थी, भरत को जो हमारा गोलकीपर था उसको हुई थी, और 90 मिनट्स के फुटबॉल मैच में दोनों टीम की तरफ से एक एक गोल भी नहीं हुआ था,
Okay.
अच्छा।
अच्छा।
ठीक है। एंड फिर हमें इंजरी टाइम मिला पाँच पाँच मिनट का, उसमें भी गोल नहीं हुआ।
ओ।
फिर वापस इंजरी टाइम मिला क्योंकि उस बीच में थोएबा को और, और, और इंजरी हुई, फिर वापस पाँच मिनट मिला, उसमें भी कोई गोल नहीं हुआ। फिर हम पेनाल्टी शूट आउट पे आ गए थे।
ओ,
And that was the like कि रंजीत बजाज अगर आप लोगों ने सुना हो कभी तो मिनरवा पंजाब एकेडमी के ओनर हैं वो, और रोडीज़ वन के सेमीफाइनलिस्ट भी रहे हैं, युवराज के बहुत क्लोज फ्रेंड हैं।
बिल्कुल।
तो पाजी ने एक ही चीज़ बोली थी, यार आज नहीं करोगे ना तो ज़िंदगी में कभी नहीं कर पाओगे, ठीक है, इतिहास इतिहास रहता है,
हम्म।
हम्म।
या तो रच दो या बन जाओ।
बिल्कुल।
तो रचने वालों को दुनिया याद करती है, बीतों को कोई नहीं पूछता।
हम्म।
बिल्कुल सही।
तो वो जो वर्डिंग थी ना उनका मोटिवेशन का, उन्होंने ऐसी आग लगाई ना कि मतलब हम पेनाल्टी शूट आउट में जीत गए।
ओके।
अच्छा।
एंड वो जीतने की खुशी ना लाइक नेक्स्ट लेवल थी यार, मतलब। एंड उसके बाद मैंने जीतू राय के साथ पर्सनल काम किया जब फिजियो। तो जीतू राय पद्मश्री हैं, ओलंपियन हैं, डबल कॉमनवेल्थ मेडलिस्ट हैं। उनका 2018 ऑस्ट्रेलिया कॉमनवेल्थ में gold medal लाना, वो एक गूज़बम्प नेक्स्ट लेवल था।
हम्म।
फिर एशियन गेम्स 2018 में दीपक कुमार अपूर्वी का फिजियो था, रवि का, तो दीपक कुमार का फाइनल में ब्रॉन्ज जीतना, जो बंदा ये था कि फाइनल तक नहीं पहुंचेगा, फाइनल में आना और ब्रॉन्ज जीतना, वो उनके लिए भी, मेरे लिए भी और पूरे इंटायर नेशन के लिए और नेशनल फेडरेशन के लिए भी प्राउड मोमेंट था।
हम्म। हम्म।
एंड फिर अभी olympics, Paralympics सॉरी, ये तो बस चेरी ऑन द टॉप, तो बस यही है।
हम्म। नाइस।
तो सर आपके लिए जो एक ड्रीम था वो आपने अचीव कर लिया, तो उसके बाद क्या?
हम्म, हम्म। इसके बाद क्या, मैंने ना अपना कैरियर ना डॉक्टर मनोज वाधवा की टीम से स्टार्ट किया था।
Okay.
He is the renowned orthopaedic surgeon in Chandigarh for the knee transplantation and shoulder transplantation.
Okay.
Guinness book में भी रिकॉर्ड है उनका, एक महीने में 435 या 500 ऑपरेशन करने का।
ओके।
तो उनकी टीम का फिजियो था। सर से मैंने दो चीज़ें सीखी हैं लाइफ में, एक never say no and second what next.
हम्म।
ठीक है, तो अभी नेक्स्ट डेस्टिनेशन है कि आने वाली जनरेशन को कुछ अच्छा सिखा पाऊँ एज ए फिजियो, और अपने लिए भी ड्रीम है कि यार या तो इंडियन क्रिकेट टीम या आईपीएल।
ओके।
तो मतलब हम उम्मीद रख सकते हैं सर से कि नेक्स्ट आईपीएल या फिर
कोशिश जारी है, ऊपर वाला देखते हैं क्या करता है।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल होगा सर, क्योंकि जिस हिसाब से आपने अपने एक्सपीरियंस को बताया है तो india को आप जैसे कोचेज़ के, आप जैसे फिजियो की बहुत ज़्यादा नीड है।
ज़रूर ज़रूर होगा सर।
और जो नए लोग आ रहे हैं उनको आप लोगों से बहुत कुछ सीखना भी है अभी, क्योंकि आप लोगों के पास बहुत सारा एक्सपीरियंस है जो आप लोगों ने अभी समेट रखा है और धीरे धीरे उसको आपने लोगों को बांटते चले जाना है। तो मज़ेदार वाइफ है, ख़त्म ही नहीं हो रही सर ये वाइफ तो। <laughs>
हर पाँच मिनट के बाद गूज़बम्प्स, हर पाँच मिनट के बाद गूज़बम्प्स।
वो मतलब वो मोमेंट नहीं छूट रहा है, क्योंकि एक्चुअली क्या है कि वो मोमेंट पे था कुछ तो बात थी, क्योंकि जब हम देखिए मैंने, मैं ये बोलूँगा कि मैंने लाइव देखा, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मैंने लाइव नहीं देखा, पर जब और जब sheetal devi जी और राकेश जी ने जब Bronze जीता था, तब मेरा सबसे पहले ध्यान गया था उस पर कि हाँ archery में Indian Team ने कुछ
हम्म।
कुछ तो है।
किया है।
<laughs>
हम्म।
और तभी फिर उसके बाद मैंने देखना स्टार्ट किया था। पर उसके बाद जो रीलें आ रही थी, शॉर्ट्स आ रहे थे, वो गाना लहरा दो, उसके ऊपर ये सारी चीज़ें आ जाना, तो मैं तो खुद देख देख के ऐसे मतलब उस मोमेंट को जीने की कोशिश कर रहा था। आपने तो सर लाइव देखा है, क्या ही मज़ा आया होगा आपको।
बहुत मज़ा आया।
<laughs>
मैंने आपको एक क्लिप भी दिखाई थी।
हाँ।
हूटिंग जो होती है ना india के लिए, जब दूसरे देश के लोग करते हैं
हम्म।
हम्म।
तो लगता है यार नहीं यार कुछ तो किया हमने,
हम्म।
बिल्कुल।
कोई तो सपोर्ट कर रहा है, कोई तो प्यार कर रहा है।
दूसरे देश से याद आया सर, पाकिस्तान से कभी कोई टक्कर हुई है मैचेस में आपकी, किसी भी मैच में?
अब शूटिंग में तो बहुत बार हुई है, बट archery में डायरेक्टली पाकिस्तान के साथ ऐसे कोई मैचेस नहीं हुए, हमारे क्लैश नहीं हुए।
हम्म।
बट हाँ, एक एथलीट है वहाँ के जिनके साथ हम लोगों की अच्छी बॉन्डिंग है, जब भी वो इंटरनेशनल इवेंट्स में मिलते हैं तो एक अच्छा भाईचारा रहता है। वो पार्शियली ब्लाइंड है,
ओ।
ओके।
वो अकेले पाकिस्तान से एक आर्चर हैं जो परफॉर्म करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे, वो भी अपने एक्सपेंसेस पे।
ओके।
तो एक अच्छा रिलेशन रहता है उनके साथ, जब भी मिलते हैं तो भाईचारा बना रहता है हमारा। तो जो पॉलिटिकली हम एजेंडा देखते हैं ऐसा तो कुछ नहीं रहता।
नहीं, वैसे तो क्रिकेट में भी देखा जाता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है कहीं भी।
हम्म।
वैसे तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं भी ऐसा कुछ नहीं है, सब कुछ सेम ही है बस। पर यह है कि लोगों को जानना होता है कि भाई जब पाकिस्तान सामने आया था तो क्या फीलिंग थी आपकी।
नहीं, अब मैं सोशल मीडिया पे एक पाकिस्तानी स्विमर है, तो उनसे इंटरेक्शन हुआ था मेरा कोविड के टाइम पे।
हम्म।
ओके।
लाइक जस्ट कि मेरे को कुछ स्टार्ट करना था कि कोविड यार घर पे बैठो कुछ तो करते हैं, तो लाइक कि चलो ठीक है थोड़ा प्रमोट करते हैं इंजरी प्रिवेंशन प्रीहैब पार्ट को। तो जस्ट एक दूसरे को फॉलो किया और उनका था कि मेरे को शोल्डर इंजरी है तो आप क्या हेल्प कर सकते हो, तो आई लाइक कि ठीक है मैं कर सकता हूँ। एंड देन सेकेंड क्वेश्चन था कि यार being as a Indian Pakistani को ट्रीट करते हुए कोई हेजिटेशन या कुछ, I like being as a medico तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, और बीइंग एज ए इंसानियत भी कोई दिक्कत नहीं है। और रही बात india पाकिस्तान की, तो ऐसा तो कुछ नहीं है कि हमारे बीच में कोई झगड़े चल रहे हैं,
बिल्कुल सही।
हम्म।
ठीक है। एथलीट है तो हम सबका माहौल फैमिली वाला ही रहता है, भाईचारे वाला ही रहता है, तो ऐसा कभी कोई कॉन्फ्लिक्ट तो नहीं हुआ, ना होगा भी नहीं आगे फ्यूचर में,
बिल्कुल।
बिल्कुल।
तो वो चीज़ें।
तो इसी के साथ thank you so much sir, इतनी अच्छी अच्छी बातें, इतने अच्छे अच्छे एक्सपीरियंसेस आज हमारे साथ शेयर करने के लिए।
काफ़ी मज़ा आया सर आपके साथ बातें करके, और मैं तो कहूँगा कि इसकी बहुत सारी क्लिपें बना बना के <laughs> और वही वही गाने लगा लगा के लोगों को उस मोमेंट को याद दिलाना है हमें बार बार कि भूलो मत, जो हमने अचीवमेंट किए वो कम से कम चार साल तो याद रखो, नेक्स्ट चार साल बाद भूल जाना कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उस टाइम पे हम कुछ नया रच देंगे, कुछ नया लेकर के आएँगे।
या बिल्कुल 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 रचेंगे, क्यों नहीं रचेंगे।
तो ये चीज़ है।
बिल्कुल।
तो thank you sir, thank you so much,
thank you so much आपको भी और आ, आपकी पूरी टीम को जिन्होंने हिंदुस्तान का इतना नाम किया है।
Thank you so much for the invitation and thanks for everything.
Thank you so much for coming sir.
thank you sir.
Welcome.